जैसा कि आपको पता है कि अगर आपको मोनेटाइजेशन ऑन करना है अपने यूट्यूब चैनल पर तो उसके लिए आपको चाहिए 4000 वॉचिंग आवर्स। और जब मैंने बात की थी कि कैसे आप 4000 वॉचिंग आवर्स जनरेट कर सकते हैं या फिर कैसे अपने वॉच आवर्स को इंक्रीज कर सकते हैं, तो तब मैंने आपको बताया था एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप कि आप लाइव जाइए, लाइव इंटरेक्ट कीजिए अपनी ऑडियंस के साथ। तो अब लाइव किस तरह से जाना है यूट्यूब पर, क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, क्या-क्या फीचर्स हम देखने वाले हैं, और साथ ही हम इस video में ये भी देखेंगे कि कैसे आप लाइव जा सकते हैं webcam का यूज करके, और साथ ही कैसे आप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं जो कि आजकल बहुत ज्यादा पॉपुलर है। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसा कि मैंने बात की कि इस video में हम लाइव जाने वाले हैं, यानी मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाली हूँ YouTube live के बारे में, स्ट्रीमिंग की भी बात करेंगे। तो सबसे पहले OBS install कर लो, video नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आपको OBS installation वाली उस प्लेलिस्ट में video मिल जाएगी। साथ ही ये YouTube का कंप्लीट कोर्स चल रहा है, बहुत सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं YouTube के बारे में। सो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, आने वाली सारी वीडियोस देखें, और साथ ही जो पहले वाली वीडियोस हैं जो कि प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से सारी वीडियोस देखिए, क्योंकि इस कोर्स में हमने ए टू जेड बात की है। बहुत सारी छोटी छोटी चीजें ऐसी जो आपको हो सकता है नहीं पता हो, हो सकता है उसी की वजह से आपका जो चैनल है वो कहीं ना कहीं उसकी ग्रोथ रुक रही हो। तो वो सारी वीडियोस देखिएगा और इस video को एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं साथ में मैं आपको बहुत सारी टिप्स भी बता दी जाऊंगी जो कि आपके अकाउंट को बूस्ट कर पाए। सबसे पहले चलते हैं यूट्यूब पर। तो YouTube पर सबसे पहले ऐसा नहीं है कि आपको लाइव जाने के लिए आपको मोनेटाइजेशन ऑन रखना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन बस आपको एक चीज़ याद रखनी है कि आपका जो चैनल वेरिफिकेशन है वो ऑन होना चाहिए। चैनल को वेरीफाई ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अगर चैनल को वेरीफाई नहीं किया है तो आप लाइव नहीं जा पाएंगे। वेरीफाई करने की ऑलरेडी मैं video ला चुकी हूँ, नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट है वहाँ से आप video निकाल सकते हैं। नहीं तो मैं आपको बता देती हूँ कि YouTube studio की जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स में जो ये हमारा चैनल वाला ऑप्शन है, इस चैनल ऑप्शन में फीचर एलिजिबिलिटी, इधर ही ऑप्शन होगा features that require phone verification. यहाँ पर अभी तो ये मेरे फीचर्स इनेबल्ड हैं क्योंकि मैंने वेरीफाई कर रखा है। तो ऐसे ही जल्दी से आपको जाके अपने फोन नंबर से वेरीफाई करना है अपने अकाउंट को। जब आप वेरीफाई कर लेंगे तभी आपके ऑप्शन आएगा, इस बात को याद रखिएगा। चलिए जी, अब सबसे पहले लाइव कहाँ से जा सकते हैं, तो सबसे पहले देखो your channel, आपका जो चैनल है वहां से भी आप लाइव जा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ही ऑप्शन बना हुआ है क्रिएट वाला, यहाँ से भी आप लाइव जा सकते हैं, या फिर आप लाइव अपने YouTube studio से भी जा सकते हैं। तो डजेंट मैटर, ऐसा नहीं कुछ फर्क आ जाएगा चैनल से जाएंगे या स्टूडियो से जाएंगे, कहीं से भी आप लाइव जाएं एक ही तरह का जो विंडो है वो अपेयर होगी। तो ये देखिए ये रहा लाइव का ऑप्शन, नहीं तो ये क्रिएट में भी आप लाइव जा सकते हैं। तो चलिए लाइव चलते हैं। तो अब लाइव जाने के लिए सबसे पहले जब लाइव जाने के लिए आप स्टार्ट करेंगे तो आपसे ये दो चीज़ें पूछी जाएंगी कि क्या आप अभी लाइव जाना चाहते हैं या फिर एक लेटर डेट को या फिर शेड्यूल करना चाहते हैं। ओके, सो अगर मैं राइट नाउ क्लिक करती हूँ तो ये मुझसे आगे की इन्फॉर्मेशन पूछेगा, लेटर डेट सेलेक्ट करती हूँ तो ये मुझसे पूछेगा डेट्स की कब मुझे लाइव जाना है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने जिस टाइम पर शेड्यूल कर दी आपने लाइव उसी टाइम स्टार्ट हो जाएगा, नहीं, जब आप उसको स्टार्ट करेंगे तभी वो स्टार्ट होगा, राइट। तो जैसे this is just a scheduling कि आप अपने जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको एक नोटिफाई कर दें कि हम लाइव आ रहे हैं इस टाइम पर। ओके जी। सो उसके अलावा ये राइट नाउ वाला सेक्शन है, तो मैं एक बार इसको क्लिक करके आपको सारी चीज़ें बता रही हूँ। तो जब आप राइट नाउ पर क्लिक करेंगे, इवन अगर आप लेटर ऑन डेट पर भी क्लिक करते हैं तो ये आपको दो चीजें पूछी जाएंगी कि आप कैसे लाइव जाना चाहेंगे। आप बिल्ट इन webcam का यूज करके, ठीक है, यहाँ पर हमें जो लैपटॉप अगर मैं यूज़ कर रही हूँ तो लैपटॉप का कैमरा खुल जाएगा, उससे मैं लाइव चली जाऊंगी। ओके, और उसके अलावा अगर मैं मोबाइल यूज़ कर रही हूँ तो मोबाइल के कैमरा से मैं जो है लाइव जा सकती हूँ। तो बिल्ट इन webcam ऑप्शन आ रहा है। दूसरा ऑप्शन है streaming software. अब streaming software क्या है, मैंने आपको बता दिया कि हम OBS use करते हैं। आपको अगर कोई और सॉफ्टवेयर का नॉलेज है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो OBS is wonderful free है, टूल है और बहुत ही अच्छे से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो streaming software OBS का हम यूज़ करते हैं, तो आप भी उसको इंस्टॉल कर लीजिए। वीडियो नहीं देखिए तो ये दिख रहा है आपको, ये OBS है। तो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वीडियो ले लो, उसको देखो, इंस्टॉल करो OBS, और वहाँ पे मैंने बताया भी कैसे उसको सेटअप करना है। तो streaming software की जरूरत है, तो इसके लिए हमें एक अलग सॉफ्टवेयर चाहिए होगा। दोनों चीज़ें मैं डिस्कस करूंगी कि बिल्ट इन webcam से भी हम कैसे जा सकते हैं और streaming software से भी कैसे जा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर इनमें से कोई एक चूज करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रीमिंग का ऑप्शन आया, तो मैंने webcam यहाँ पर चूज किया। webcam के बाद में अगर webcam क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी कि आप कैसे, मतलब क्या टाइटल रखना चाहते हैं, क्या आप इसकी ऑडियंस, जैसे जो हमने वीडियो एडिटिंग के टाइम सारी चीज़ें समझी थी वो सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। तो आप इनको चूज करके, और यहाँ पर ये ऑप्शन है, तो एक बार मैं इसको अनलिस्ट कर रही हूँ क्योंकि जस्ट मैं आपको एक tutorial दे रही हूँ, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको पब्लिक रख सकते हैं, प्राइवेट रख सकते हैं। ठीक है, तो अब ये वाली विंडो आ गई। तो जब तक आप इस गो लाइव पर क्लिक नहीं करेंगे तब तक आप लाइव नहीं जाएंगे। ठीक है, तो एक बार मैं लाइव जाकर दिखा रही हूँ, वैसे भी अनलिस्टेड है ये वीडियो। तो देखिए webcam आप देख सकते हैं कि webcam जो है वो हमारा ऑन हो गया है, और वैसे तो क्वालिटी बहुत बेकार है क्योंकि आ, मैं लैपटॉप का कैमरा यूज़ कर रही हूँ। तो लैपटॉप के कैमरा से देख सकते हैं कि पीछे का बैकग्राउंड एज इट इज़ आ रहा है और यहाँ पर ये लाइव शुरू हो गया है। तो यहाँ पर जितने भी लाइक्स आएंगे वो यहाँ पर शुरू हो जाएंगे, यहाँ पर ड्यूरेशन आ रहा है, और इधर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारी चैट्स आ जाएंगी। आप यहाँ पर कुछ भी चैट्स भी लिख सकते हैं, यहाँ पर interact भी कर सकते हैं। ओके, और साथ ही साथ आप इस लाइव को एडिट भी कर सकते हो, जैसे टाइटल जो मैंने डाला है उसको भी आप एडिट कर सकते हो, इसकी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह जो भी चीजें हैं वो सब एडिट कर सकते हो। उसके अलावा कस्टमाइजेशन ऑप्शन, ठीक है, देखो अगर आप live chat को बंद करना चाहते हो तो live chat यहाँ से बंद कर दोगे, सेव करोगे तो ये live chat जो है ये ऑफ हो जाएगी। यहाँ पे इसको वापस से जाके आप ऑन कर सकते हो कस्टमाइजेशन में ही।
ये एक ऑप्शन है live chat रिप्ले, तो जो मैं अभी स्ट्रीमिंग बताऊंगी तो आपको सारी चीज़ें बताऊंगी ये क्या है। ओके, सो ये हमारा जो पार्ट है, लाइक मैंने आपको बता दिया कि webcam से आप कैसे लाइव जा सकते हैं। तो ये वीडियो आपको यहाँ पर दिख रही है, जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ ये यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है, यानी मेरी ऑडियंस को शो हो रहा है। ओके जी, उसके अलावा ये मेरा माइक है, माइक की आप टेस्टिंग देख सकते हैं कि आवाज़ मेरी जा रही है तो डेफिनेटली ये ऊपर नीचे हो रहा है, नहीं तो ये बिल्कुल एकदम ब्लैंक रहेगा। ओके, आप इसको शेयर भी कर सकते हैं ये लिंक कॉपी करके, और आप अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ या फिर अपनी ऑडियंस के साथ में या फिर अपने कोई ग्रुप है व्हाट्सएप ग्रुप, वहाँ पे शेयर कर सकते हैं। ओके जी, चलिए इस लाइव को कर देते हैं बंद। तो एंड स्ट्रीमिंग पर क्लिक करेंगे, एंड स्ट्रीमिंग के बाद में एंड पर क्लिक करेंगे। एंड के बाद में आप देखेंगे कि हमारा जो लाइव है वो बंद हो चुका है और आप इसको, इसका जो एनालिटिक्स है वो यहाँ पर आ जाएगा। अभी तो देखिए यहाँ पर कोई भी ऑडियंस नहीं थी तो इसीलिए यहाँ पर कोई भी एनालिटिक्स नहीं आया है, नहीं तो आप इसको डिसमिस भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्टूडियो में वापस से एडिट भी कर सकते हैं। देखो क्योंकि हमें इसको सेव करना रहेगा तो हम इसका टाइटल चेंज कर देंगे, इसका थंबनेल हम लगा देंगे, उसके अलावा ऑडियंस दोबारा से हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो सारी चीज़ें जो वीडियो अपलोडिंग के टाइम हमने देखी थी ना, वो सारी चीज़ें इसको आप एडजस्ट करके और आप इसको सेव कर देंगे। ठीक है, सेव करने के बाद में ये वैसे ही शो होगा जैसे कि आपकी बाकी सारी वीडियो शो हो रही थी। मैं एक बार कंटेंट पर आ जाती हूँ, तो कंटेंट में अपलोड्स में नहीं बल्कि जो लाइव सेक्शन है, ये देखिए लाइव सेक्शन में ये वाली वीडियो जो अभी मेरी लाइव हुई थी वो वीडियो यहाँ पर सेव हो गई। गॉट it. ये पहला तरीका था जिससे हम webcam का यूज करके लाइव जा सकते थे। ओके, चलिए अब हम देख लेते हैं स्ट्रीमिंग वाला पार्ट। तो स्ट्रीमिंग के लिए अगेन सेम ही प्रोसेस है, क्रिएट पर जाएंगे, गो लाइव क्लिक करेंगे। ठीक है, अगर वो विंडो पहले पहले जैसे आपके पास आती है जहां पर उससे पूछा जा रहा है तो आप स्ट्रीमिंग क्लिक करेंगे, नहीं तो हम ये स्ट्रीम यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं कि आपको webcam यूज करना है या फिर शेड्यूल आपको करना है, तो शेड्यूल करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो हम यहाँ से स्ट्रीम करेंगे। ओके, अब स्ट्रीम करने से पहले आपको यहाँ पर कुछ जो अपना जो सॉफ्टवेयर है OBS है उसको करना रहेगा इंस्टॉल। तो अब हमारा OBS हो चुका है इंस्टॉल। OBS install होने के बाद में आपको आना है स्ट्रीमिंग पर, और स्ट्रीमिंग पर ये देखिए वो ये विंडो आपकी आ रही है। यहाँ पर सबसे पहला, वैसे हम सारे सिस्टम अभी समझेंगे, लेकिन सबसे पहला जो काम आपको ये करना है कि आपके OBS को कनेक्ट करना है आपके इसके लाइव से। ठीक है, अब OBS को तो नहीं पता कि हम कौन से चैनल से लाइव जा रहे हैं। जैसे मैं इस चैनल से लाइव जा रही हूँ तो इस चैनल के लाइव में ये देखिए यहाँ पर ये स्ट्रीम की दिख रही है। ठीक है, I hope आप सभी देख पा रहे हैं ये स्ट्रीम की है। तो इस स्ट्रीम की को आपको करना है यहाँ से कॉपी, और साथ ही ये आपका एक स्ट्रीम यूआरएल है, इसकी हेल्प आपको पड़ सकती है, लेकिन अभी हमें इसकी जरूरत नहीं है, हम सिर्फ स्ट्रीम की से काम चलाएंगे। तो इसको करना है आपको कॉपी, और फिर हम जाएंगे OBS पर। OBS पर अभी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो रही है, अदरवाइज मैं ये कैसे रिकॉर्ड करूंगी आपको शो करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये फाइल फाइल में हम सेटिंग्स पर जा सकते हैं या फिर यहाँ पर भी आपको सेटिंग्स दिख रहा है, दोनों सेम ही सेटिंग्स हैं। तो सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद में ये स्ट्रीम वाला ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए ये सर्विस वाला ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले तो सर्विस में देखिए जो जहाँ जिससे भी आप लाइव जा रहे हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे यूट्यूब पर से हम जा रहे हैं तो यूट्यूब को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में ये आपको काफ़ी सारे ऑप्शन है, तो प्राइमरी यूट्यूब इंजेस्ट सर्वर इसको आपको क्लिक करना है। आर टी एम पी ये जिस तरह से दिखाया गया है, बैकअप नहीं सिलेक्ट करना, प्राइमरी सिलेक्ट करना है। ओके, और उसके बाद में आपको यूज स्ट्रीम की, स्ट्रीम की पर क्लिक करना है और ये जो आपकी स्ट्रीम की है यहाँ पर आपको पेस्ट कर देनी है वो स्ट्रीम की जो कि आपने यहाँ से कॉपी की है। ओके, मेक श्योर कि आप जल्दी से करें, काफी ज्यादा डिले ना करें क्योंकि ये टाइम के साथ चेंज हो जाती है। ओके, उसके अलावा आपको यहाँ पर क्लिक करना है अप्लाई। अप्लाई करने के बाद ओके करके हम इसको बंद कर देंगे और फिर हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे start streaming. Okay, start streaming जैसे ही हम करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे यहाँ पर ये ग्रीन मार्क आ चुका है, इसका मतलब हमारी स्ट्रीमिंग शुरू हो चुकी है। ओके, वापस जाएंगे हम और देख सकते हैं आपको एक्सीलेंट कनेक्शन यहाँ पर लिखा आ रहा है और हमारा लाइव जो है वो शुरू हो चुका है। ओके, तो अब मैं जो जो चीजें यहाँ पर शो करूंगी ना, मतलब जैसे मान लीजिए मैंने स्क्रीन अपनी यहाँ पर शो करी तो वो लाइव में भी वही चलेगा। ओके, तो ये चीज आपको याद रखनी है। और अगेन यहाँ पर कुछ यहाँ पर सेटिंग्स हैं वो हम समझ लेते हैं। ये हमने देख लिया यहाँ पर कि किस तरह से हम लाइव यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। लाइव हम हो चुके हैं। यहाँ पर जो भी हमारे कमेंट्स आएंगे वो सारे यहाँ पर आएंगे, हम उनको रिप्लाई भी यहाँ से कर सकते हैं और साथ ही उनको मॉडरेट भी कर सकते हैं। ओके, तो लाइव ये चलने देते हैं जब तक हम कुछ जो हमारी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए ये आप समझ चुके हैं, यहाँ पर ये हमारी स्ट्रीम की है, स्ट्रीम यूआरएल है। उसके अलावा यहाँ पर ये तीन ऑप्शन थे जो कि हमें लाइव शुरू करने से पहले चूज करने हैं। देखिए पहला होता है लेटेंसी। लेटेंसी का मतलब क्या है कि आपका कैमरा आपको कैप्चर कर रहा है और वो चीज कब आपकी ऑडियंस को दिखे। लेटेंसी का मतलब जैसे कि मान लीजिए कितना डिले आना चाहिए आपके लाइव में और आपके ऑडियंस पर डिलीवर होने में। जैसे कि अगर मैं अल्ट्रा लो लेटेंसी चूज करती हूँ तो जैसे मैंने अभी बोला हेलो, तो हेलो बोलते ही और ऑडियंस के सामने वो चला जाएगा, ऑडियंस के सामने भी वो हेलो सुनाई देगा, बहुत ज्यादा गैप नहीं होगा। अगर मैं नॉर्मल लेटेंसी क्लिक करती हूँ तो मुझे एटलीस्ट फाइव टू टेन सेकंड्स का गैप आएगा। जैसे मैं अभी हेलो बोल रही हूँ तो पांच सेकंड बाद में ऑडियंस को हेलो सुनाई देगा। तो नॉर्मल लेटेंसी हम इसलिए चूज करते हैं क्योंकि इससे क्वालिटी बहुत अच्छी आती है आपकी वीडियो की। लेकिन आपके पास अच्छा नेटवर्क है, अच्छा आप सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, अच्छा सिस्टम यूज कर रहे हैं, तो आप इसको लो लेटेंसी या अल्ट्रा लो भी रख सकते हैं। लेकिन नॉर्मल से क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। अगर आपका अभी स्टार्टअप ही है, मतलब बहुत ही लो लेवल से आप शुरू कर रहे हैं, तो आप नॉर्मल लेटेंसी रखिए और थोड़ा सा बस ये डिले होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं तो बिल्कुल लाइव ही इंटरेक्ट करना चाहती हूँ मेरी ऑडियंस के साथ में, तो आपको अल्ट्रा लो लेटेंसी रखनी पड़ेगी, लेकिन क्वालिटी उसमें थोड़ी सी दब जाएगी। सो आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी के साथ ही अगर आप डीवीआर ऑन करना चाहते हैं, यानी कि आपकी लाइव चल रही है और आपकी ऑडियंस जो है लाइव को ऐसे फ्रंट और बैक करके, मतलब रिवाइंड करके, पॉज करके, प्ले करके देख सकती है, तो डीवीआर आप कर लेंगे। ये एक बहुत अच्छा सिस्टम आया है। 360 डिग्री वीडियो भी आप यूट्यूब पर डाल सकते हैं, पूरा 360 डिग्री आप शो कर सकते हैं अपनी ऑडियंस को, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ही हाई एंड सेटअप चाहिए होगा। ओके, उसके अलावा आपके कैप्शंस हो गए, उसके अलावा ये unlist live replay one stream ends, तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि जब आपकी लाइव स्ट्रीम खत्म हो तो आपकी वीडियो अनलिस्ट शो हो। वैसे तो अभी मैंने अनलिस्ट ही कर रखा है क्योंकि जस्ट मैं आपको शो करने के लिए बता रही हूँ, लेकिन जैसे मान लीजिए पब्लिक है, लाइव होने के बाद में मैं चाह रही हूँ कि मेरी जो ये वीडियो हो ना ये अनलिस्ट सेव हो और फिर मैं कुछ एडिटिंग करके उसको वापस से री अपलोड कर दूं, तो वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं या फिर इसको अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। ओके, उसके अलावा ये सारी जो एडिटिंग है वो आप यहाँ पे कर सकते हो। ये वैसे तो आपको जब आप लाइव शुरू करो उससे पहले आपको करनी चाहिए ये सेटिंग्स, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि क्या क्या। तो अगेन जो हमारी वीडियो अपलोडिंग के टाइम में मैंने आपको सेटिंग्स बताई थी ना, वो सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पर करनी है। तो ये देखिए जैसे आपका टाइटल आ गया, टाइटल के बाद में आपका डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन के बाद में आपकी विजिबिलिटी, कैटेगरी, थंबनेल, सारी चीजें आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका मेन मोटिव ही है यूट्यूब से मनी अर्न करना तो लाइव स्ट्रीम बहुत ही अच्छा तरीका हो सकता है, तो आप इसको मोनेटाइज कर सकते हैं। अगर कोई एड्स यहाँ पर प्ले होती हैं तो उसका रेवेन्यू आपको मिलेगा और साथ ही वॉच टाइम भी अच्छा काउंट होगा। ओके, सो यहाँ पर आप इसको ऑन करके और अपनी जो भी वीडियो अपलोडिंग के टाइम हमने चीजें की थी ना वो सारी आप यहाँ पर चूज कर सकते हो। उसके अलावा ये एक ऑप्शन है कस्टमाइजेशन। तो कस्टमाइजेशन में आप live chat चाहते हो अपनी ऑडियंस के साथ में, आप live chat को बंद भी कर सकते हो। ये एक ऑप्शन है live chat रिप्ले कि जब मेरी वीडियो सेव हो, अभी तो लाइव चल रही है लेकिन जब मेरी वीडियो सेव हो तो क्या आप live chat रिप्ले दिखाना चाहते हो कि क्या क्या live chat हुई थी, तो वो दिखाना चाहते हो अपनी ऑडियंस को जो बाद में वीडियो देखे, तभी आप इसको टिक रखें, नहीं तो आप इसको अनटिक कर सकते हैं। उसके अलावा पार्टिसिपेंट मोड कि कौन पार्टिसिपेट कर सकता है हमारी वीडियो में, कोई भी या फिर सिर्फ आपके सब्सक्राइबर्स, आपने अपने, अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। लेकिन अगर आपकी सब्सक्राइबर्स इतने ज्यादा नहीं है तो आप एनीवन पे ही सिलेक्ट कीजिए। उसके अलावा ये है एक स्लो मोड, बहुत ही अच्छा तरीका है। जब भी मान लीजिए कोई पर्सन आपको कमेंट कर रहा है, जैसे मिस्टर ए है, उसने कोई कमेंट किया, तो उसके अगर मैं स्लो मोड सेलेक्ट करके रखती हूँ तो आफ्टर 60 सेकेंड्स ही वो अपना दूसरा कमेंट कर पाएगा, यानी दूसरी चैट भेज पाएगा। तो आप इसको और भी इसका टाइम चेंज कर सकते हैं, जैसे 30 सेकेंड हो गया, या फिर आप इसको और भी बढ़ा भी सकते हैं, या फिर कम भी कर सकते हैं, या फिर स्लो मोड को हटा ही सकते हैं कि कोई भी जैसे जैसे मैसेज कर रहा है वो आपको शो हो रहा है। उसके अलावा ये एक अच्छा ऑप्शन है, ये नया ही ऐड हुआ है। बेसिकली रीडायरेक्ट का मतलब होता है कि ये लाइव खत्म होने के बाद में मेरी कौन सी वीडियो ओपन हो, तो लाइव खत्म होगी और यहाँ पर जो भी मैं वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट करके रखूंगी, जो भी मेरी वीडियो है, तो मेरी ऑडियंस उस वीडियो पर चली जाएगी लाइव खत्म होने के बाद में, मतलब ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा वो। ओके, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको सिलेक्ट करके रख सकते हैं। और फिर ये जो हमारी सारी सेटिंग्स हैं इनको आप सेव कर देंगे और ये यहाँ पर शो हो जाएंगी। ऑलराइट, उसके अलावा यहाँ पर ये आपको एनालिटिक्स में दिख जाएगा कि आपकी कितने लोग आपकी जो ये लाइव है ये देख रहे हैं, ओके, कितने प्लेबैक्स हुए हैं। अभी तो जस्ट मैंने अनलिस्ट किया हुआ है, किसी के साथ भी लिंक शेयर नहीं है तो इसीलिए कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, नहीं तो यहाँ पर सारा आपको एनालिटिक्स दिख जाएगा, कितने सब्सक्राइबर्स आए, सारी चीजें दिख जाएंगी और वो तो लाइव खत्म होने के बाद भी आप देख पाएंगे।
व्यूअर्स एक्टिविटी, अगर कोई सुपर चैट्स आई हैं, कोई मेंबर्स जुड़े हैं, तो वो भी सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। और स्ट्रीम हेल्थ की कैसी स्ट्रीम है, तो स्ट्रीम अभी हेल्दी है यानी अच्छा वो आ रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए कई बार ऐसा होता है ना कि आपकी ऑडियंस बोल रही है कि आवाज़ नहीं आ रही आपकी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कनेक्शन कैसा है, तो मतलब उन्हीं के एंड से कुछ प्रॉब्लम है, आप बोल सकते हैं उनको। ओके, सो ये यहाँ पर मेन मेन हमारी सेटिंग्स थी जो कि हमने यहाँ पे कर ली। सो उसके अलावा अगर आप अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं। ये स्ट्रीम यूआरएल आ जाएगा, कॉपी करके शेयर कीजिए तो कोई भी इसके साथ जुड़ जाएगा। अभी अनलिस्टेड है तो वैसे भी लिंक की जरूरत होगी। ओके, उसके अलावा आप इसको सेव कर सकते हो और इसकी एक हाईलाइट वीडियो भी बना सकते हो। अब जैसे कि हमारी लाइव शुरू हो गई है तो इसको हम एंड करेंगे। एंड कैसे करेंगे, यहाँ से एंड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे end, your stream will stop immediately and you will no longer be live. तो हम क्लिक करेंगे एंड। एंड क्लिक करने के बाद में तो ये देखिए ये हमारा लाइव आ गया। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर पूरा एनालिटिक आ गया, कितने हमारे यहाँ पर ड्यूरेशन रही, कितने हमारे एवरेज वॉच टाइम रहा, कितने प्लेबैक्स हुए, कितनी चैट रेट हुई। अब आप इसको एडिट इन स्टूडियो भी कर सकते हो कि यहाँ पर इसको आप सेव करने के लिए, तो यहाँ पर अगेन जो वीडियो अपलोडिंग के टाइम सारी चीजें आती है ना वो वापस से आ गई। आप इसको चेंज करके अपने अकॉर्डिंग आप इसको सेव कर सकते हो, नहीं तो आप इसको सेव नहीं करोगे तो ये यहाँ पर सेव नहीं होगी, आप यहाँ पर चैनल कंटेंट में आ जाएंगे। ओके, तो डिस्कार्ड हम कर देंगे। अभी यहाँ पर लाइव में देखो ये जो हमारी स्ट्रीम अभी हुई है ये यहाँ पर शो हो गई। इसको आप रख भी सकते हैं, इसको आप पब्लिक भी कर सकते हैं, या फिर आप इसको एक बार डिलीट भी कर सकते हैं। ओके, तो मैं इसको कर देती हूँ यहाँ से एक बार डिलीट, नहीं तो आप इसको सेव भी कर सकते हैं। तो इसी सेक्शन में आपकी ऑडियंस को ये जो वीडियो है ये मिलेगी। ओके, तो इस वीडियो में हमने समझा कि कैसे आप लाइव जा सकते हैं एंड आई होप कुछ ना कुछ आपने इस वीडियो से ज़रूर सीखा होगा। अगर कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड जाइए अपना कंटेंट बनाइए, लाइव जाइए, अपने कंटेंट को ग्रो कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। और कोई भी क्वेरी हो, क्वेश्चन हो लाइव से रिलेटेड, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो, क्योंकि मैं एक ही वीडियो लेकर आऊंगी जहां पर आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर होंगे। Okay, thank you so much.